सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। सबको जय मसीह की। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा चार ऐसे व्यक्तियों के बारे में जिनको परमेश्वर ने धनी बनाया था। परमेश्वर का वचन बताता है कि परमेश्वर ने सुलेमान को धन की और बुद्धि की आशीष दी थी। जब हम पहला राजा उसका तीन अध्याय वचन तेरह को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, फिर जो तूने नहीं मांगा अर्थात धन और महिमा, वह भी मैं तुझे यहाँ तक देता हूँ कि तेरे जीवन भर कोई राजा तेरे तुल्य ना होगा। बाइबल बताती है कि परमेश्वर ने अब्राहम को हर एक बात में आशीष दी। जब हम उत्पत्ति 24 अध्याय वचन एक को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, अब्राहम अब वृद्ध हो गया था और उसकी आयु बहुत थी और यहोवा ने सब बातों में उसको आशीष दी थी। परमेश्वर का वचन बताता है कि परमेश्वर ने इसहाक को भी आशीषित किया। जब हम उत्पत्ति 25 अध्याय वचन 11 को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, अब्राहम के मरने के पश्चात परमेश्वर ने उसके पुत्र इसहाक को, जो लहेरोई नामक कुएं के पास रहता था, आशीष दी। परमेश्वर का वचन बताता है कि परमेश्वर ने याकूब के साथ भी भलाई की। जब हम उत्पत्ति 28 अध्याय वचन चार को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, वह तुझे और तेरे वंश को भी अब्राहम की सी आशीष दे कि तू ये देश जिसमें तू परदेशी होकर रहता है और जिसे परमेश्वर ने अब्राहम को दिया था उसका अधिकारी हो जाए।